नाफेड द्वारा लगातार MSP खरीदी भाव से सस्ते में चने के टेंडर पास करने के साथ ही हाजिर में ग्राहकी धीमी होने के कारण कीमतों में नरमी का माहौल बना है। नाफेड फिलहाल सभी स्टॉक में बिकवाली शुरू कर चुका है। जानकारों के अनुसार नाफेड जब तक चना टेंडर अच्छी मात्रा में देगा, तब तक हाजिर बाजार में चना तेजी की उम्मीद कम है। इस बीच अगले महीने से चने की सोइंग शुरू होने की उम्मीद है। शुरुआती रुझान के अनुसार कर्नाटक, महाराष्ट्र में चना की सोइंग बढ़ सकती है, जबकि राजस्थान, एमपी में गेहूँ की सोइंग बढ़ने की उम्मीद है, जिससे चना बोवनी कमजोर पड़ सकती है। उधर उत्तर प्रदेश में नब्बे फीसदी हिस्सों में बारिश के कारण बोनी प्रभावित हुई है। नाफेड की बिक्री और आगे तंजानिया चना का सप्लाई को देखते हुए फिलहाल चने में लंबी तेजी नजर नहीं आ रही। जानकारों का कहना है कि आगे चलकर चने की कीमतों में गिरावट बनी रह सकती है। मसूर में भी अपेक्षित ग्राहकी कम होने के कारण गिरावट देखने को मिल रही है। मसूर की कीमतें भी गिरकर छह हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुँच गई हैं। ऐसे में बाजार जानकार उम्मीद लगा रहे हैं कि आने वाले समय में चने की कीमतों पर दबाव बना रह सकता है। Bureau report, market times TV.